हम आपको बिहार की जातिगत जनगणना के कुछ चौंकाने वाले आंकड़े दिखाएंगे। इस रिपोर्ट के मुताबिक बिहार में सामान्य वर्ग के पच्चीस परसेंट परिवार गरीब हैं। तो जो लोग ये सोचते हैं कि सामान्य वर्ग के लोग जो हैं वो बहुत संपन्न होते हैं, उनके लिए एक झटका है। सामान्य वर्ग के पच्चीस परसेंट परिवार गरीब हैं बिहार में, और इनमें भी भूमिहार और ब्राह्मण सबसे ज्यादा गरीब है। बिहार में सिर्फ सात परसेंट लोग ही ग्रेजुएट हैं, यानी ग्रेजुएशन तक पढ़े हैं, और बाईस परसेंट से ज्यादा लोग सिर्फ पहली से पांचवीं क्लास तक पढ़े हैं। इस रिपोर्ट से पता चलता है कि बिहार में एक ही जाति है जिसने हर वर्ग के लोगों को बांध कर रखा है, और वो जाति है गरीबी। आज मैं एक बड़ी स्क्रीन पर इस रिपोर्ट से जो आंकड़े सामने आए हैं उनके बारे में आपको बताता हूं, जो आपको शायद बिहार के बारे में और फिर हो सकता है पूरे देश के बारे में आपको पता चले। इस समय बिहार की कुल आबादी है तेरह करोड़ सात लाख, जिनमें बाईस दशमलव छह परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने पहली क्लास से पांचवी क्लास तक ही पढ़ाई की है। बाईस परसेंट, लगभग आप समझ लीजिए तेईस परसेंट लोग ऐसे हैं। चौदह दशमलव तीन परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने छठी क्लास से आठवीं क्लास तक ही पढ़ाई की है। यहां आप देख लीजिए। चौदह दशमलव सात परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने नौवीं कक्षा से दसवीं कक्षा तक ही पढ़ाई की है, नौवीं और दसवीं। और इनमें बिहार के मौजूदा उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav का नाम भी शामिल है, जिन्होंने नौवीं कक्षा तक पढ़ाई की है। तो tejashwi yadav यहां है, यहां पर शामिल हैं, इस वर्ग में है वो। नौ दशमलव एक परसेंट लोग ऐसे हैं जिन्होंने ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा तक पढ़ाई की है, और पूरे राज्य में सिर्फ और सिर्फ सात परसेंट यानी बानवे लाख लोग ऐसे हैं जो कि ग्रेजुएट हैं। पूरे राज्य की आबादी में सिर्फ इतने से लोग ऐसे हैं, ये देखिए सात परसेंट जो कि ग्रेजुएट है। सोचिए, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे ज्यादा युवा बिहार से यू पी एस सी की परीक्षा पास करके आई ए एस के अफसर बनते हैं। यानी जो बिहार से आई ए एस अफसर बनते हैं, बड़े यू पी एस सी का एग्जाम क्लियर करते हैं, वो इस वर्ग के लोग हैं। लेकिन बिहार में खुद सिर्फ सात परसेंट लोग ही ग्रेजुएट हैं। इसी तरह बिहार की कुल आबादी में सिर्फ छत्तीस परसेंट परिवार ही ऐसे हैं जो दो या उससे ज्यादा कमरों के पक्के मकान में रहते हैं, जबकि साढ़े छब्बीस परसेंट परिवार ऐसे हैं जो खपरेल या टिन के कच्चे मकानों में रहते हैं, और लगभग पंद्रह परसेंट परिवार झुग्गी झोपड़ी में रहते हैं। और बिहार के शून्य दशमलव दो चार परसेंट परिवार आज भी बेघर हैं, उनके पास कोई घर नहीं है। पंद्रह परसेंट झुग्गी में रह रहे हैं, छब्बीस परसेंट खपरेल या टिन में रह रहे हैं, बाईस परसेंट एक कमरे के मकान में रह रहे हैं, और छत्तीस परसेंट लोग जो है वो थोड़े और बड़े मकान में है। सबसे ज्यादा हैरान करने वाला आंकड़ा यह है कि बिहार में साढ़े पिचानवे परसेंट लोगों के पास अपना कोई वाहन नहीं है, जिससे आप बिहार के लोगों की आर्थिक स्थिति का अंदाजा आज लगा सकते हैं। बिहार में लगभग चौंतीस परसेंट परिवार ऐसे हैं जिनकी मासिक आय छह हजार रुपए से भी कम है, चौंतीस परसेंट। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ पिछड़ी जाति के लोग ही बिहार में गरीब हैं।
बिहार में सामान्य वर्ग के पच्चीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिनकी मासिक आय छह हजार रुपए से कम है, पच्चीस परसेंट। पिछड़े वर्ग और अति पिछड़े वर्ग के तैंतीस तैंतीस परसेंट लोगों की मासिक आय छह हजार रुपए से कम है। दलित समुदाय के बयालीस परसेंट और आदिवासी समुदाय के भी बयालीस परसेंट लोगों की मासिक आय छह हजार से कम है। और राज्य में कुल चौंतीस परसेंट परिवार ऐसे हैं जिनकी आर्थिक स्थिति काफी कमजोर है। सामान्य वर्ग में भी भूमिहार जाति के साढ़े सत्ताईस परसेंट परिवार, ब्राह्मण जाति जाति के पच्चीस दशमलव तीन परसेंट परिवार और मुस्लिम समुदाय में खुद को शेख बताने वाले पच्चीस दशमलव आठ परसेंट परिवार गरीब परिवारों की श्रेणी में आते हैं। ये जातिगत ब्रेकअप आप देख सकते हैं। यहां पर देखिए, भूमिहार भी सत्ताईस परसेंट ऐसे हैं जो गरीब हैं। इसी तरह पिछड़े वर्ग में यादी यादव जाति के पैंतीस दशमलव आठ परसेंट परिवार गरीबी रेखा से नीचे हैं और पूरे बिहार में यादव जाति के लोगों की कुल आबादी है चौदह दशमलव दो परसेंट। इससे आप समझ सकते हैं कि बिहार में सबसे बड़ी जाति है गरीबी, इसलिए सरकारों को आरक्षण का आधार गरीबी को बनाना चाहिए, जातियों को नहीं। लेकिन अभी ऐसा कुछ नहीं हो रहा। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने आज विधानसभा में इस रिपोर्ट को पेश करते हुए आरक्षण का दायरा पचास परसेंट से बढ़ाकर पैंसठ परसेंट करने की मांग की है और अगर यह मांग मान ली गई तो बिहार में सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों में दाखिले के लिए आरक्षण की सीमा पिछहत्तर परसेंट तक पहुंच जाएगी, क्योंकि पैंसठ परसेंट जातिगत आरक्षण के अलावा हमारे देश में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए दस परसेंट आरक्षण अलग से है और इसलिए गृह मंत्री अमित शाह ने भी इस रिपोर्ट को एक धोखा बताया है।
मेरा ये कहना है कि भाई जो पचास प्रतिशत है तो कम से कम हम पैंसठ प्रतिशत कर दें, ताकि बाईस से आगे तो पैंसठ प्रतिशत कर दिया जाए पचास की जगह पर। आज दस प्रतिशत सुनिए ना, आज दस प्रतिशत अपर कास्ट का पहले से है तो पैंसठ और दस पचहत्तर, तो बचेगा पच्चीस। तो पहले चालीस सबको फ्री था, अब पच्चीस फ्री हो जाएगा। लेकिन बाकी का पिछड़ा और अति पिछड़ा की संख्या को भी कम से कम अब कुल मिलाकर के और एस सी एस टी को जो पचास है उसकी जगह पर हम लोग पैंसठ कम से कम कर दें, यह आप लोगों से परामर्श है। चलिए।
ये सर्वे जो है ये छलावा है। हमने इसका समर्थन किया था, मगर हमें नहीं मालूम था लालू जी के दबाव में यादव और मुस्लिमों की संख्या बढ़ाकर अति पिछड़ा को अन्याय करने का काम ये nitish kumar और लालू करेंगे।
आज जब बिहार के चौरानवे लाख परिवार गरीबी रेखा से नीचे हैं और इन लोगों को आरक्षण की सबसे ज्यादा आवश्यकता है, तब बिहार में गरीबी से ज्यादा जातियों की बात हो रही है। लेकिन आज हम आपको बिहार से आई कुछ और तस्वीरें भी दिखाना चाहते हैं जो आपको बताएंगे कि बिहार में विकास क्यों नहीं होता। ये तस्वीरें बिहार के जहानाबाद से आई हैं, जहां स्थानीय लोगों ने एक तीन किलोमीटर लंबी निर्माणाधीन सड़क को ही चुरा लिया। इस सड़क का निर्माण बिहार के की मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत किया जा रहा था, लेकिन वहां के लोगों ने इस सड़क के निर्माण के दौरान सड़क में इस्तेमाल होना होने वाला पूरा मटेरियल चुरा लिया, लूट लिया और इस तरह से ये सड़क बनते बनते ही चोरी हो गई, क्योंकि इसका जो सारा सामान है वो स्थानीय लोग चुरा कर, लूट कर ले गए।
चलाओ।
चला।